तो दोस्तों एक और नई वीडियो में आपका स्वागत है। तो जिस मूवी को हम आज एक्सप्लेन करने वाले हैं उसका नाम है Life Of Pi. तो Life Of Pi ये मूवी एक छोटे बच्चे पाई की है जो अपने अकेलेपन की जंग में खुद को ढूंढ रहा है। एक दिन जब वो अपने ग्रैंड पेरेंट की बेकरी में जाता है तब उसे नहीं पता था कि उसकी जिंदगी कुछ पलों में ही बदलने वाली है। इस मुश्किल सफर में उसकी मुलाकात होती है जंगल के राजा शेर से, एक चालाक बंदर और इनोसेंट पेंगुइन से। तो चलिए समुद्र के इस अकेले सफर पर। कहानी की शुरुआत पाई नाम के बंदे को दिखाते होती है, जिससे मिलने वहाँ पर उससे एक Writer आता है जो दो साल से एक किताब लिख रहा था, लेकिन दो साल के अंदर उसने अभी तक कुछ नहीं लिख पाया और उसने जो भी लिखा था वो फाड़ के फेंक दिया। पाई के अंकल ने उस Writer को पाई के पास भेजा है और कहा है कि पाई के पास एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है और जब तुम पाई की वो स्टोरी को सुनोगे तो तुम्हें ईश्वर पर भी भरोसा हो जाएगा। जिस पर पाई कहता है कि मुझे ये तो नहीं पता कि तुम्हें ईश्वर पर भरोसा होगा कि नहीं, लेकिन मैं तुम्हें वो कहानी जरूर सुनाऊंगा। जिस पर पाई कहता है कि मैंने कई सालों से रिचर्ड पार्कर के ऊपर बात नहीं की और अब यहाँ पर पाई उसे कहानी सुनाना शुरू करता है और यहाँ कहानी फ्लैशबैक में चली जाती है और हम देखते हैं कि पाई अभी बहुत छोटा है और उनका नाम होता है पीसिंग पटेल और ये नाम पाई का एक स्विमिंग पूल के ऊपर रखा गया था, लेकिन स्कूल में सब बच्चे उसे चिढ़ाते हैं और कहते हैं पीसिंग पटेल, जिसका मतलब होता है टॉयलेट करना, और इस बात से परेशान होकर वो अपना नाम पाई रख देता है और अब वो पाई नाम से ही जाने जाते हैं। और ये पाई कोई और नहीं बल्कि हमारे लेजेंड एक्टर Irfan Khan ही है। पाई बचपन में पौंडीचेरी में रहते थे और उनका जन्म एक हिंदू परिवार में हुआ था, लेकिन पाई को ईश्वर पर बहुत भरोसा था, इसलिए वो सभी धर्मों को मानते थे, जैसे क्रिश्चियनिटी, इस्लाम, हिंदू सबको, और वो हर धर्म को एक समान समझते थे। पाई चर्च में भी जाते थे, नमाज भी पढ़ते थे और ईश्वर की आराधना भी करते थे। और इन सब चीजों में पाई की माँ उन्हें हमेशा सपोर्ट करती थी। वो कहती थी कि ये अपने सवालों का जवाब ढूंढ रहा है और इसे इसका जवाब जरूर मिलेगा। हालांकि पाई के पिता उसे इस सब चीजों में सपोर्ट नहीं करते थे। वो कहते थे कि धर्म एक अंधकार है और ये सब चीजों में कुछ नहीं रखा है। और पौंडीचेरी में पाई के पिता का एक जू था जहाँ पर जानवरों को रखा जाता है और उस चिड़ियाघर में बहुत से प्रकार के जानवर रखे गए थे और इन्हीं सब जानवरों में एक होता है बंगाल टाइगर, जिसका नाम होता है रिचर्ड पार्कर। हालांकि रिचर्ड पार्कर उस शिकारी का नाम था जिसने इस टाइगर को पकड़ा था। जब ये टाइगर छोटा था तो ये नदी के किनारे पानी पीने आता है और वो शिकारी इसे पकड़ लेता है और इसका नाम रखता है थर्स्टी। और जब इस टाइगर को जू भेजा जाता है तो इसका नाम उस शिकारी से बदल जाता है, यानी कि उस शिकारी का नाम हो जाता है थर्स्टी और इस टाइगर का नाम हो जाता है रिचर्ड पार्कर। हालांकि बाद में सबको ये बात पता चल जाती है, लेकिन सब इसे रिचर्ड पार्कर के नाम से ही बुलाते हैं। पाई जब बारह साल का था तो वो रिचर्ड पार्कर को अपने हाथ से मांस का टुकड़ा खिलाना चाहता था और वो शेर खाने ही वाला होता है, लेकिन तभी वहाँ पर पाई के पिताजी आ जाते हैं और वो पाई को बहुत डांटते हैं। तभी उसे सबक सिखाने के लिए वो रिचर्ड पार्कर के बाहर एक बकरी को बांध देता है और वहाँ पर रिचर्ड पार्कर आता है और उस बकरी को बहुत बेरहमी से मारता है और ये देखकर पाई बहुत डर जाता है और वो देखने के बाद पाई की आराधना रिचर्ड पार्कर के लिए बिल्कुल बदल जाती है। अब वक्त बीतता है और पाई पटेल अब सोलह साल का हो जाता है और सोलह साल की उम्र में उसकी मुलाकात होती है आनंदी से, और उसे आनंदी से प्यार हो जाता है। लेकिन तभी उसके पिताजी बताते हैं कि हम अपनी पूरी फैमिली के साथ कनाडा शिफ्ट हो रहे हैं, क्योंकि जो इनका यहाँ पर जू था वो अब बंद हो रहा है, क्योंकि जो जमीन था वो उनका नहीं था, लेकिन जो जानवर थे वो उनके थे। तो उसके पिताजी कहते हैं कि हम अपने जानवर को लेकर शिप में जाएंगे और जानवरों को नॉर्थ अमेरिका में मैं बेच दूंगा और फिर हम कनाडा में शिफ्ट हो जाएंगे, क्योंकि मुझे वहाँ पर जॉब जरूर मिल जाएगा। और अब यहाँ पर ये डिसाइड होता है कि पूरी फैमिली अब कनाडा में शिफ्ट हो जाएगी। हालांकि पाई यहाँ से नहीं जाना चाहता था क्योंकि वो इंडिया में ही रहना चाहता था और हमको इसका रीजन पता है और उसकी वजह थी आनंदी। लेकिन पाई की इतनी उम्र नहीं थी कि वो अपनी भी बात रख सके। लेकिन कनाडा जाने से पहले वो आनंदी से मिलता है, उसे बहुत दुख होता है। इसके बाद हम देखते हैं कि पूरी फैमिली अब शिप में है। पाई और उसकी माँ वेजिटेरियन होती है, हालांकि जो उसका भाई है जिसका नाम है रवि और उसके पिता नॉन वेजिटेरियन होते हैं और शिप में वेजिटेरियन खाना नहीं मिलता, इसकी वजह से उनको बहुत ही समस्या होती है, लेकिन वो किसी तरह से तो एडजस्ट कर ही लेते हैं। और जब वो शिप समुद्र के बीचों बीच होता है तो एक विशाल तूफान आता है और उस वक्त पाई पटेल डेक पर होते हैं और पाई की पूरी फैमिली अपने अपने रूम्स में होती है। और इसके बाद हमें ये दिखाते हैं कि शिप डूब रहा है और सब भागते हैं। तभी हम देखते हैं कि पाई भी अपने फैमिली के पास जाना चाहता था, लेकिन एक क्रू मेंबर उसे सेफ्टी बोट में फेंक देता है और वो कहता है कि तुम जाओ। हालांकि पाई जाना नहीं चाहता था और वो अपनी फैमिली की मदद करना चाहता था। और जब पाई अकेला ही उस सेफ्टी बोट में होता है तब देखते हैं कि एक जेब्रा भी उस सेफ्टी बोट में कूदता है और उसके गिरने की वजह से सेफ्टी बोट टूट जाती है और समंदर में गिर जाती है। और अब उस बोट में जेब्रा और पाई होते हैं। तूफान बहुत तेज होता है और समुद्र की लहरें बहुत ऊंची ऊंची होती हैं। तभी पाई देखता है कि समंदर में कोई तैर रहा है और उसे लगता है कि वो कोई इंसान है और वो उसे बचाने के लिए एक ट्यूब फेंकता है ताकि वो खींचकर उसे बोट पर लाए। और जब वो देखता है कि वो उसके पास आ गया है तो वो देखता है कि वो इंसान नहीं बल्कि रिचर्ड पार्कर है, यानी कि वो बंगाल टाइगर। पाई चाहता है कि वो बोट में ना आए, लेकिन समंदर की लहरें इतनी ऊंची होती है कि वो बोट में आ जाता है और उसके अंदर आते ही पाई बोट से बाहर कूद जाता है, लेकिन उसके पास कोई ऑप्शन नहीं होता है तो वो बोट में वापस आ जाता है। और जब वो बोट में वापस आता है तो वो देखता है कि वहाँ पर रिचर्ड पार्कर नहीं होता है, वहाँ पर सिर्फ जेब्रा था। और जेब्रा अपनी जगह से नहीं हिल सकता था क्योंकि जब वो बोट से कूदा था तो उसका वहाँ पर पैर टूट जाता है और वो बस एक जगह पर लेटा हुआ था। और इसके बाद दिखाते हैं कि सुबह हो जाती है और तूफान थम जाता है, लेकिन बोट में पानी भर चुका था जिसे पाई बाल्टी से बाहर पानी फेंकता है। और जब वो पानी फेंक रहा था तब उसे वहाँ पर एक हाइना दिखता है जो कि अंदर छुपा हुआ था। दरअसल वो बोट आधे टेंट से कवर होती है जिसमें वो हाइना छिपा हुआ था। पाई हाइना को देखकर कहता है शायद अभी तक नींद का दवा का असर खत्म नहीं हुआ, क्योंकि जब ये सारे जानवरों को समुद्र के सफर पर ले जाते हैं तब वो सभी को नींद की दवाई दे देते हैं, क्योंकि जानवरों की समुद्र में तबीयत खराब हो जाती है। धीरे धीरे अब हाइना एक्टिव होता है और वो पाई पर अटैक करता है, लेकिन पाई वहाँ पर ऊपर चला जाता है जहाँ पर टेंट था और हाइना वहाँ पर नहीं आ पाता है। और यहाँ हम देखते हैं कि पाई के पास एक डंडा भी होता है जिससे वो हाइना को पीछे कर रहा होता है। तभी पाई देखता है कि समुद्र में एक चिंपैंजी केलों के गड्ढे के ऊपर बैठा होता है और वो समुद्र में बहता ही जा रहा था। पाई उसे जोर से आवाज लगाता है और उसे अपने बोट पर बुला लेता है। और अब इस बोट पर चार लोग हैं, पाई, चिंपैंजी, जेब्रा और वो हाइना। बोट में पाई के लिए और चिंपैंजी के लिए खाना है, लेकिन हाइना के लिए नहीं, क्योंकि वो एक शिकारी है और वो रात को जेब्रा को मार देता है। पाई को भी ये डर होता है कि रात में सोते हुए कहीं हाइना उसे मार ना दे, इसीलिए वो एक बोट से डंडा निकला हुआ होता है जिसमें एक ट्यूब होती है और उसी के सहारे वो बोट से बाहर लटक कर रहता है। अगले दिन सुबह पाई बोट में कुछ सामान से तैरने वाला एक प्लेटफॉर्म बनाता है ताकि वो प्लेटफॉर्म को समुद्र में फेंक दे और वो वहाँ पर जाकर बैठ जाए ताकि वो इन जानवरों से बचा रहे। जीब्रा को तो हाइना पहले ही मार चुका है और अब बोट पे ये तीन है, चिंपैंजी, हाइना और पाई। पाई जब वो प्लेटफॉर्म को बना लेता है तभी हाइना बाहर निकल जाता है और चिंपैंजी और हाइना की लड़ाई होती है। चिंपैंजी हाइना को एक लपाड़ा मारता है और वो गिरता है धड़ाम से और ये देखकर पाई बहुत खुश हो जाता है। तभी हाइना उस चिंपैंजी पे वापस अटैक करता है और वो अंत में उसे मार देता है। हालांकि पाई उसे बचाने की कोशिश भी करता है लेकिन वो उसे बचा नहीं पाता। और यहाँ पर अब पाई बहुत गुस्सा हो जाता है, वो चाकू निकालता है और हाइना को कहता है आओ आओ, लेकिन तभी हम देखते हैं कि वहाँ से रिचर्ड पार्कर निकल के आता है और हाइना को मार देता है। दरअसल रिचर्ड पार्कर भी नीचे छुपा हुआ होता है और इसके बाद वो पाई पर भी अटैक करने की कोशिश करता है, लेकिन जो पाई ने वो प्लेटफॉर्म बनाया होता है वो समंदर में फेंक देता है और उस पर वो जाकर बैठ जाता है और उस प्लेटफॉर्म को वो उस बोट से बांध देता है ताकि वो उस बोट से दूर ना जा पाए। और फिर रात भर पाई उसी प्लेटफॉर्म पर रहता है क्योंकि बोट में तो शेर था और अब उस बोट पर भी वो नहीं जा सकता क्योंकि अगर वो उस बोट पर गया तो रिचर्ड पार्कर यानी कि वो शेर उसे मार देगा। लेकिन जब उसे भूख लगती है तो उसे बोट पर जाना पड़ता है, पर वो बोट के ऊपर नहीं जाता बल्कि वो नीचे से ही खड़ा होकर खाने का सामान निकाल रहा होता है और तभी रिचर्ड पार्कर उस पर अटैक करता है और वो फिर से एक बार अपने प्लेटफॉर्म को उस बोट से दूर कर देता है। इसी के साथ ये भी दिखाते हैं कि सेफ्टी बोट में खाने के साथ एक मैनुअल, एक बुकलेट भी होती है जिसमें ये लिखा होता है कि अगर आप समंदर में फंस जाए तो आपको क्या क्या करना चाहिए होता है। उसमें एक मैप भी होता है, लेकिन पाई को तो मैप देखना नहीं आता और पाई वो सब कुछ करता है जो वो बुक में लिखा होता है। और पाई ईश्वर से ये भी कहता है कि तुमने मुझे बनाया है, तुम ही मेरा सब कुछ हो और अब तुम ही मुझे रास्ता भी दिखाओगे। पाई ये बात तो जानता है कि समंदर का सफर अब बहुत लंबा होने वाला है और जो प्लेटफॉर्म समुद्र में उसने अपने लिए बनाया है उसमें बहुत समय तक नहीं रहा जा सकता, इसीलिए वो तय करता है कि वो रिचर्ड पार्कर को ट्रेनिंग देगा ताकि वो उसे अपने हिसाब से कंट्रोल कर सके। लेकिन उसकी ये कोशिश नाकामयाब रहती है। लेकिन अब यहाँ पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि वहाँ पर अब खाने के लिए कुछ भी नहीं बचा क्योंकि रिचर्ड पार्कर जेब्रा और हाइना को दोनों को खा चुका है। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि रिचर्ड पार्कर के पास पीने के लिए पानी नहीं होता और अब पाई उसकी मदद करता है। पाई उसे पानी पिलाता है और पाई सीटी के जरिए उसके साथ कम्युनिकेट करने की कोशिश करता है, यानी कि उसे वो अपने थॉट समझाने की कोशिश करता है। लेकिन रिचर्ड पार्कर का रवैया पाई की तरफ अभी भी एग्रेसिव होता है। पाई मछली पकड़ने की कोशिश कर रहा था क्योंकि उसे पता था कि अगर रिचर्ड पार्कर की भूख आउट ऑफ कंट्रोल हो गई तो वो पानी में कूदकर उसे मार सकता है। पाई मछली पकड़ने की बहुत कोशिश करता है लेकिन उसे कामयाबी नहीं मिलती और इसके बाद होता भी वही है जो पाई ने सोचा होता है। रिचर्ड पार्कर समुद्र में कूद जाता है लेकिन वो मछली नहीं पकड़ पाता और तब वो पाई की तरफ बढ़ता है। पाई जल्दी से रस्सी को खींच कर बोट पर चला जाता है और अब रिचर्ड पार्कर नीचे और पाई बोट के ऊपर। और रिचर्ड पार्कर बहुत कोशिश करता है कि वो बोट के ऊपर आ जाए, लेकिन बोट ऊंची होती है, इसकी वजह से रिचर्ड पार्कर ऊपर नहीं आ पा रहा होता है। और पाई उस प्लेटफॉर्म को ऊपर खींच लेता है जो उसने अपने लिए बनाया था। और अब वो कुल्हाड़ी निकालता है और वो अब रिचर्ड पार्कर यानी शेर को मारने ही वाला होता है, लेकिन तभी वो वहाँ रुक जाता है और वो खुद से कहता है कि पाई ये तुम क्या कर रहे हो। उसके बाद वो दोबारा अपना प्लेटफॉर्म समुद्र में डाल देता है और वो एक फट्टा लटका देता है जिसके सहारे से रिचर्ड पार्कर वापस से बोट में आ जाता है और पाई दोबारा से वो अपनी उसी जगह पर चले जाता है। अब पाई रिचर्ड पार्कर को बोट पे तो ले आता है, लेकिन भूख का क्या, वो अभी भी भूखा है। पाई तो बिस्किट खा लेता था, लेकिन रिचर्ड पार्कर के लिए तो कुछ भी नहीं था। तभी पाई एक मछली पकड़ता है जो काफी बड़ी होती है, उसे वो कुल्हाड़ी से मार देता है। उसे मारने के बाद पाई बहुत रोता है क्योंकि वो एक शाकाहारी है और वो किसी भी जीव हत्या के खिलाफ है। लेकिन इसके अलावा पाई के पास कोई भी ऑप्शन नहीं होता। वो कहता है thank you भगवान विष्णु, मछली के रूप में आके मेरी जान बचाने के लिए, और उस मछली को वो रिचर्ड पार्कर को दे देता है। और अब रात हो जाती है और रात को एक बहुत बड़ी वेल मछली उनके बोट के पास आती है और वहीं पर वो जंप लगाती है और जंप लगाने की वजह से पानी बहुत जोरों से हिलता है और जो प्लेटफॉर्म पाई ने अपने लिए बनाया था वो पूरी तरह से हिल जाता है और उसी प्लेटफॉर्म पर उसका सारा खाना और पानी होता है और वो सब का सब समंदर में बह जाता है। और अब पाई के पास ना कुछ खाने के लिए है और ना ही पीने के लिए पानी। अगली सुबह पाई बोट पर कुछ लेने के लिए आता है क्योंकि उस वक्त रिचर्ड पार्कर अंदर होता है और जैसे ही पाई बोट पर आता है तो उसी वक्त रिचर्ड पार्कर बाहर आ जाता है। तभी पाई से एक मछली टकराती है और वो वहां पर गिर जाती है। उस मछली को पाई उठाता है और उस मछली को रिचर्ड पार्कर की तरफ फेंकता है और वो कहता है कि ये तुम्हारे लिए है। जैसे ही वो मछली को उसकी तरफ फेंकता है वो मछली उड़कर वहां से भाग जाती है। दरअसल ये उड़ने वाली मछली होती है जो मैंने तो कभी नहीं देखा। और अब रिचर्ड पार्कर और पाई दोनों ही वो मछली की तरफ देख रहे होते हैं। तभी हम देखते हैं कि एक मछलियों का झुंड वहां से उड़ते हुए आ रहा था। और जब मछलियां उनकी बोट की तरफ से गुजर रही थी तब बहुत सारी मछलियां उनकी बोट में गिर जाती हैं और एक बड़ी मछली जो उन मछलियों को खाने आ रही थी वो भी उनके बोट में गिर जाती है और उस मछली को रिचर्ड पार्कर खाना चाहता था, लेकिन पाई उससे वो छीन लेता है और वो कहता है कि ये मेरी है। रिचर्ड पार्कर उस मछली को छोड़ देता है। हालांकि पाई शाकाहारी है लेकिन उसके पास खाने के लिए कुछ भी नहीं है, इसीलिए वो मछली खाना शुरू कर देता है, वो भी कच्ची। और अब इसी के साथ रिचर्ड पार्कर को वो ट्रेन करने की कोशिश करता है, उसे वो अपने कंट्रोल में लाने की कोशिश करता है और इस बार पाई को काफी हद तक कामयाबी मिल जाती है। लेकिन अभी भी पाई बोट के ऊपर नहीं रह सकता क्योंकि एक जानवर का कोई भरोसा नहीं, खासकर एक भूखे शेर का। अब इसी तरह से इन दोनों का सफर चल रहा होता है और एक रात को बहुत जोरों से तूफान आता है और उस तूफान में इन दोनों का हालत खराब हो जाती है। इसी के साथ साथ पाई का प्लेटफॉर्म भी पानी में बह जाता है जो प्लेटफॉर्म उसने अपने लिए बनाया था। और अब पाई के पास अलग से रहने के लिए कुछ भी नहीं है और अब इसके आगे बोट पर इन दोनों को एक साथ ही रहना होगा। कुछ दिन बीतता है और इन दोनों की हालत खराब हो जाती है। रिचर्ड पार्कर भी अब एक ही जगह लेटा होता है, वो हिल भी नहीं रहा था। पाई उसके पास जाता है, उसका सर अपने गोद में रखता है और बहुत रोता है। वो कहता है कि रिचर्ड पार्कर अब हम मर रहे हैं, लेकिन शायद किस्मत ने ईश्वर ने इन दोनों के लिए कुछ और ही सोच रखा था। अगली सुबह जब पाई की आंख खुलती है तो वो देखता है कि उसकी बोट एक किनारे पर रुकी है जो कि एक टापू था। पाई उस टापू पर उतरता है, कुछ जंगली सब्जियां खाता है और आगे बढ़ता है। और जब वो आगे बढ़ता है तो उस टापू पर हजारों नेवले होते हैं और वही टापू पर बीच में एक झील होती है और पाई उस झील में जाकर उस मीठे पानी में नहाता है। तभी वहाँ पर रिचर्ड पार्कर भी आ जाता है जो उन नेवलों को खाकर अपना पेट भरता है। शाम को पाई पेड़ पर सोने के लिए अपना इंतजाम कर रहा होता है। तभी वो देखता है कि सारे नेवले जितने भी उस टापू पर हैं वो सारे के सारे पेड़ पर चढ़ जाते हैं और रिचर्ड पार्कर भी भागकर नाव में पहुंच जाता है। पाई को कुछ समझ नहीं आता, लेकिन रात को जब पाई की आंखें खुलती है तब वो तालाब में देखता है और वो देखता है कि जितनी भी मछलियां थी उसमें वो सब मर चुकी हैं और वो सब की सब पानी में गल रही होती हैं। इसके बाद ये दिखाता है कि जिस पेड़ पर पाई बैठा होता है उस पेड़ पर फल लगे होते हैं, लेकिन वो फल नहीं होता। पाई जब उस फल को खोलता है तो उसके अंदर एक इंसान का दांत लगा होता है और पाई फिर समझ जाता है कि ये आइलैंड एक आदमखोर आइलैंड है। दरअसल वो आइलैंड का रात में जितना भी पानी था वो सब एक एसिड में बदल जाता था और पानी में जितनी भी मछलियां थी वो सब गल जाती थी और मर जाती थी और इसी के कारण वहाँ पे जितने भी नेवले थे सारे के सारे पेड़ पर चढ़ जाते थे और रिचर्ड पार्कर भी भागकर नाव में चला जाता था क्योंकि रात में नीचे जो भी रहेगा उसे सिर्फ मौत मिलेगी। दरअसल वो एक आदमखोर आइलैंड था जो कि पशु पक्षी आदमी किसी को भी मार सकता था। अगले दिन पाई बहुत सारी सब्जियां खाता है और अगले दिन अपने लिए बहुत सारी सब्जियां, पानी और रिचर्ड पार्कर के लिए बहुत सारे नेवले रख लेता है क्योंकि अब उन्हें यहाँ से आगे का सफर तय करना था। पाई वहाँ से जाने की तैयारी करता है और जोर से एक सीटी बजाता है और रिचर्ड पार्कर को बुलाता है और अब रिचर्ड पार्कर दौड़कर बोट पर चढ़ जाता है। अगर वो रिचर्ड पार्कर को इस आइलैंड पर छोड़ता तो वो मर जाता, इसीलिए वो उसे अपने साथ ले जाता है। इससे आगे वो बहुत लंबा सफर तय करते हैं और फाइनली वो मैक्सिको के बीच पर पहुंच जाते हैं और वहां पर रिचर्ड पार्कर उतरता है और जंगल की तरफ जाता है। पाई भी थककर वहीं किनारे पर पड़ा होता है और पाई सोचता है कि रिचर्ड पार्कर जाते जाते उसे पीछे मुड़कर जरूर देखेगा, लेकिन वो उसे पीछे मुड़कर नहीं देखता और वो वहां से जंगल में चले जाता है। इस बात से पाई को बहुत दुख होता है, वो बच्चों की तरह रोता है। तभी वहां पर कुछ लोग आते हैं और पाई को अपने साथ उठाकर ले जा रहे होते हैं और अब कहानी घूमकर फ्लैशबैक से प्रेजेंट में आ जाती है। और अब यहाँ पर इरफान खान जो कि पाई बड़ा हो चुका है वो उस राइटर को पूरी कहानी सुना रहा होता है। इरफान खान कहते हैं कि ईश्वर हमेशा मेरे साथ था, अगर मैं उस फ्लोटिंग आइलैंड पे नहीं पहुंचता तो मैं शायद मर जाता और अगर मुझे वो दांत नहीं दिखता तो शायद मैं उसी आइलैंड पे हमेशा के लिए रुक जाता, लेकिन जो ईश्वर थे वो हमेशा हर कदम पे मेरे साथ थे। पहले उन्होंने मुझे उस आइलैंड पे आराम दिया और उसके बाद मुझे अपना सफर जारी रखने का, आगे बढ़ने का संकेत दिया। और फिर इरफान खान कहते हैं अगर रिचर्ड पार्कर नहीं होता तो शायद मैं जिंदा नहीं बचता, उसने मुझे जिंदा रहने का एक रीजन दिया। लेकिन सबसे ज्यादा दुख तब होता है जब आप किसी को अंतिम अलविदा ना कह पाओ। वो कहता है कि मेरे पिताजी ने मुझे जो कुछ भी सिखाया मैं उसी की वजह से आज जिंदा हूँ, काश मैं उन्हें thank you कह पाता, काश मैं रिचर्ड पार्कर को ये कह पाता कि अब सब कुछ ठीक है, ईश्वर हमारे साथ है।
मेरी जान बचाने के लिए शुक्रिया। अब यहाँ पर Writer को कई चीजों पर यकीन ही नहीं होता। Irfan Khan यहाँ कहते हैं कि उस बोट में मैं अकेला ही बचा था, इसीलिए जापानीज शिपिंग कंपनी ने मेरे पास दो लोगों को भेजा क्योंकि वो इंश्योरेंस वालों को कुछ रिपोर्ट देना चाहते थे। और जब मैंने उनको ये कहानी सुनाई तो उनको मेरी इस कहानी पर यकीन ही नहीं हुआ। वो मुझसे ऐसा कहने लगे कि हमें कुछ ऐसा बताओ जिसपे हम यकीन करें और जनता भी यकीन करे। और उसके बाद मैंने उन्हें एक मंदगढ़न कहानी सुना दी और उस कहानी की कॉपी अभी भी मेरे पास है और वो कॉपी वो उस Writer को देता है। जिसके बाद Irfan Khan उस Writer से पूछते हैं कि तुम्हें कौन सी कहानी अच्छी लगी और वो कहते हैं कि पहली वाली जिसमें शेर है। जिस पर Irfan Khan कहते हैं thank you. जिस पर Writer कहता है कि क्या मुझे आप ये कहानी लिखने देंगे? जिस पर Irfan Khan कहते हैं क्यों नहीं, मामा जी ने आपको इसलिए तो भेजा है। इसके बाद Irfan Khan की फैमिली आ जाती है, जिसके बाद Writer उनकी फैमिली से मिलता है। Irfan Khan की अब शादी हो चुकी है यानी पाई की, और उसकी एक बेटी है और एक बेटा है और अब वो अपनी जिंदगी में खुश है। हालांकि पाई ने अपनी पूरी फैमिली को उस दुर्घटना में खो दिया था, लेकिन जिंदगी में कभी रुकना नहीं चाहिए, हमें हमेशा चलना चाहिए। और इसी के साथ ये कहानी यहीं पर समाप्त हो जाती है। तो आशा करता हूँ आपको ये मूवी पसंद आई होगी। वेल, मुझे तो ये मूवी इतनी ज्यादा पसंद आई थी। कहानी अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.